नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। सभी के सभी जुड़ जाइए फटाफट से, सभी के सभी लाइक शेयर कर दीजिए। आज से आपका नया सेगमेंट है वो स्टार्ट हो रहा है, मैथ की क्लास है वो अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों। और सबसे ज्यादा जो मैथ की क्लास है, जो आज की जो क्लास होगी उसके अंतर्गत अपन बात करेंगे REET 2018 का पेपर है उसका सॉल्यूशन करेंगे, डिटेल सॉल्यूशन करेंगे, जिससे कि अपने को एक आइडिया हो सके कि REET में किस प्रकार का क्वेश्चन पिछली एग्जाम में पूछा गया था। और स्पेशली ये जो मैथ की क्लास है अभी कुछ दिनों के लिए, क्योंकि REET की एग्जाम है 25 अप्रैल को और किसी दूसरे के बहकावे में ना आए, 25 अप्रैल की डेट है वो एग्जाम की मान के चले, क्योंकि ज्यादातर क्या बोलते हैं कि नहीं 25 अप्रैल को एग्जाम नहीं होगी, फर्स्ट ग्रेड की तरह हो जाएगी और फिर बैठे रहोगे रोते रहोगे। तो इससे अच्छा है 25 अप्रैल मान के ही आप सभी लोग तैयारी करें मेरे दोस्तों। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि अपन टॉपिक वाइज बात करेंगे, एक टॉपिक है उसकी क्लासें लेंगे अपन आराम से, उसके बाद में उसके जो क्वेश्चंस बन सकते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। आज अपन बात करेंगे कि 2021 का जो सिलेबस है उसमें क्या चेंजेस आए हैं। ज्यादा चेंजेस मैथ में हुए नहीं है, एक दो चेंजेस हुए हैं, साइंस में काफी चेंज हुए हैं लेकिन मैथ में कुछ ज्यादा चेंज हुआ नहीं है। फिर भी अपन बात कर लेंगे एक बार सिलेबस की मोटा मोटा। उसके अलावा बात करेंगे 2018 के पेपर सॉल्यूशन की, और कल से अपन बात करेंगे, अपनी जो चर्चा है वो लगातार जारी रखेंगे, टॉपिक वाइज अपन उसको स्टार्ट है कर देंगे मेरे दोस्तों। राम राम जी, नमस्कार जी सभी को। लाइक शेयर कर दीजिए दोस्तों सभी के सभी, और कंटिन्यू जुड़, जुड़े रहिए। और लाइक शेयर शेयर इसलिए कीजिए कि यूट्यूब में कुछ बग होने के कारण जो लाइव स्ट्रीमिंग है वो कम से कम 8 से 10 घंटे के बाद में वीडियोस में आपको दिखेगी। तो इससे है कि आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा लोग देख पाएंगे मेरे दोस्तों। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना आज की क्लास, और सबसे पहले बात कर लेते हैं सिलेबस की। किसकी बात कर लेते हैं? सिलेबस की बात कर लेते हैं मेरे दोस्तों। सिलेबस की बात करते हैं तो सबसे पहली जो पहली यूनिट है उसके अंतर्गत क्या है, तो उसके अंतर्गत है एक तो घातांक है, यानी कि समान आधार की घातीय संख्याओं का गुणा, भाग और घातांक नियम, यानी कि घातांक के बारे में है, ठीक है। इसके अलावा बात करें बीजीय व्यंजक है, बीजीय व्यंजकों का योग, यानी कि उनका बाकी गुणा और भाग और सर्वसमिकाएं, ये सारी चीजें हैं, यानी कि बीजीय व्यंजक है। नाइन टेंथ के टॉपिक है, बहुत इजी इजी टॉपिक है, एकदम आसान से होने वाले हैं। गुणनखंड है, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पिछली जो REET है उसके अंतर्गत पूछे गए थे गुणनखंड से, सबसे ज्यादा क्वेश्चन गुणनखंड से, और टू डी वाली यानी कि ज्योमेट्री वाली जो चीज है उससे पूछे गए थे। ये जो चौथी तीसरी यूनिट है उससे गुणनखंड है, सरल बीजीय व्यंजकों गुणनखंड यानी कि नॉर्मल गुणनखंड है उससे पूछे जा रहे हैं। समीकरण है, सरल एक घातीय जो समीकरण है उससे क्वेश्चन पूछे गए हैं मेरे दोस्तों। वर्ग और घनमूल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, घन और घनमूल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो क्या है अपनी पहली यूनिट, वो पहली यूनिट है जिसको आप बोल सकते हो कि एक तरफ से आप एल्जेब्रा की बोल सकते हो। इसके बाद में दूसरी यूनिट है उसमें क्या है, ब्याज है, जिसके अंतर्गत सरल ब्याज भी है, चक्रवर्ती ब्याज भी है और साथ में लाभ हानि भी आपके पास है। इसके अलावा अनुपात और समानुपात है मेरे दोस्तों, समानुपाती भागों में विभाजन और भिन्न, ये जो टॉपिक है ये नया जुड़ा है।
जो भिन्न है वो नया जुड़ा है, हालांकि बड़ा टॉपिक नहीं, बहुत छोटा टॉपिक है, भिन्न है वो यहाँ पे आप घातांक के साथ में आप इसको पढ़ सकते हैं क्योंकि भिन्न के बिना ये दूसरा होगा नहीं। सर ब्राइटनेस कम करो जी, ब्राइटनेस अब इससे कम होगी नहीं, आगे बात करेंगे, ब्राइटनेस कम होगी नहीं, क्या करें, कैमरे की सेटिंग है वो अभी कोई आया नहीं तो कैमरे की सेटिंग ऐसी ही है, ठीक है। इसके अलावा प्रतिशतता है, जन्म व मृत्यु दर है और जनसंख्या वृद्धि और ह्रास, जो कि इसमें प्रतिशतता के टॉपिक है जिसके अंतर्गत जन्म और मृत्यु वाले क्वेश्चंस आते हैं, पाई चार्ट बनाए हुए और साथ में जनसंख्या वृद्धि ह्रास, वो भी एक पाई चार्ट की तरह आते हैं कि इस नगर की जनसंख्या इतनी बड़ी, इतनी ऐसी ऐसी। मैं बोल रहा हूं उससे आपको समझ में आ रहा होगा और कल और अच्छे से समझ लेंगे। इसके अलावा रेखा तथा कोण, रेखाखंड है, सरल वक्र रेखाएं हैं, कोणों के प्रकार है, समतलीय आकृतियां, त्रिभुज, त्रिभुजों की सर्वसमांगता, चतुर्भुज, वृत्त। और इससे जो पूछा गया है मेरे दोस्तों, एक तो रेखा तथा कोण से क्वेश्चन पूछा गया है पिछली एग्जाम में, इसके अलावा त्रिभुज की सर्वांग समता से क्वेश्चन पूछा गया था पिछली 2018 वाली एग्जाम में, एक चतुर्भुज का क्वेश्चन पूछा गया था मेरे दोस्तों। ये क्वेश्चन है पूछे जा चुके हैं। समतलीय आकृतियों का इनका क्षेत्रफल और परिमाप, क्षेत्रफल और साथ में परिमाप, आयतन इसमें आपके पास देने रखा, पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन, और ये किस किस का है, अब आयतन है वो समतल आकृतियों का नहीं है, किसका दिया है आपको, घन घनाभ और लघुवर्तीय लंबवर्तीय बेलन का, यानी कि घन घनाभ और बेलन है उसका आपको आयतन भी पता होना चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा बात की जाए तो इसके अंतर्गत सांख्यिकी यानी स्टैटिक्स है आपके पास, आंकड़ों का संग्रहण यानी कि बारंबारता बंटन है, इससे आपको क्वेश्चन पूछा गया था, एक ही क्वेश्चन पूछा गया था, बारंबारता बनाइए, बहुत इजी क्वेश्चन पूछा गया था। मिलान चिन्ह, स्तंभ बार, लेखा चित्र, आयत, आयत लेखा चित्र, वर्तीय ग्राफ, वर्तीय ग्राफ, पाई चित्र है, इससे दो क्वेश्चन पूछे गए थे पाई चित्र बना के, और लेखा चित्र ग्राफ है वो पूछा नहीं गया आपको। और एक नया टॉपिक जोड़ा गया है प्रायिकता, और आपका जो सिलेबस है उसमें सबसे अगर हार्ड क्वेश्चन बनेगा, क्वेश्चन क्योंकि ज्यादा से ज्यादा मेरे हिसाब से एक क्वेश्चन पूछ सकता है या हो सकता है अगर अगले को पेपर ज्यादा टफ बनाना हो दो, तो जो सबसे ज्यादा मुश्किल होने वाला आपका टॉपिक है, इसने जितने भी ये जो सिलेबस है उसमें अगर अच्छा क्वेश्चन अगर डालेगा एग्जामिनर तो वो कहां से डालेगा, प्रायिकता प्रोबेबिलिटी है, वहां से आपको सबसे हार्ड क्वेश्चन है डालेगा। गणित की ये आपके आ गए गणितीय शिक्षण विधियों के, तो 20 क्वेश्चन ऊपर से आएंगे और 10 क्वेश्चन ये इससे आएंगे गणितीय विधियों से, 20 प्लस 10 का रेशो रहेगा, 30 क्वेश्चन आएंगे टोटल, ठीक है मेरे दोस्तों। तो ये तो अपने बात की है सिलेबस की, मोटा मोटी जो सिलेबस है उसकी बात की है मेरे दोस्तों। अब बात करते हैं अपन इसके अंतर्गत जो सेलेब जो पेपर था अपने 2018 का, उसका एक एक क्वेश्चन है वो डिटेल सॉल्यूशन है करते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिए बात करते हैं सबसे पहले, और क्वेश्चन है जो सबसे पहला क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 91 है आपकी स्क्रीन पर, जो कि आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। <clears throat> एक बार बता दीजिए मेरे को दिख रहा है या नहीं दिख रहा है एक बार 91, क्योंकि ये PDF ली गई है ऑफिशियल साइट से, नहीं तो मैं बोल के बता दूंगा आप लोगों को। मेरे को दिख रहा है स्क्रीन पे, चलिए दिख तो रहा है, थोड़ा कम दिख रहा है पर काम चला लीजिए, क्योंकि इससे ज्यादा बड़ा करेंगे तो ये कट जाएगा। ठीक है, मैं बोल रहा हूं तो इससे आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन है, यदि दो घनों के आयतनों का अनुपात सत्ताईस अनुपात चौसठ है, कितना? सत्ताईस अनुपात चौसठ है, तो इनके पृष्ठों के क्षेत्रफलों का अनुपात, क्षेत्रफलों के अनुपात क्या होगा? कहां क्या दे रखा है? एक तो दे रखा है घन दे रखा है, तो घन का आयतन क्या होता है? भुजा क्यूब होता है। क्या होता है? भुजा क्यूब होता है। तो घन का क्या होता है? भुजा क्यूब होता है मेरे दोस्तों। भुजा क्यूब है वो क्या होता है? आयतन होता है। तो भुजा क्यूब होता है तो 27 का इनका घनमूल ले लेंगे, 27 अनुपात चौसठ का घनमूल लेंगे मेरे दोस्तों, जिससे कि अपने को दो दो घन है उनकी क्या भुजाएं प्राप्त हो जाएंगी। तो इनका घनमूल लेंगे मेरे दोस्तों, तो 27 का क्या हो जाएगा घनमूल? 3 हो जाएगा, और चौसठ का कितना हो जाएगा? 4। अब तीन अनुपात चार है वो क्या है? भुजा का अनुपात है। कहीं आप ये मत कर देना भाई तीन अनुपात चार ऑप्शन में पहला ही दे रखा है अगले ने तीन अनुपात चार, और आप लगा दो भाई हाँ तीन अनुपात चार राइट हो गया। नहीं, तीन अनुपात चार क्या आया है दोस्तों आपके पास? ये किसका आया है? घन की भुजा आई है दोनों घनों की, एक की तीन और एक की चार। अब पूछा किसका? एक क्षेत्रफल का। तो घन का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर होता है। तो इनका क्या कर देंगे? स्क्वायर कर देंगे। तो इनका स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर अनुपात चार का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा? नौ हो जाएगा, और चार का स्क्वायर चौसठ, तो नौ अनुपात सॉरी सोलह, नौ अनुपात सोलह, तो नौ अनुपात सोलह है वो हो जाएगा। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, नौ अनुपात सोलह है वो क्या हो जाएगा? अपना राइट आंसर हो जाएगा। तो घनों का क्या दे रखा है? आयतन दे रखा है, उससे अपन ने क्या किया? घनमूल निकाला, घनमूल निकाल के क्या आ गई? भुजा आ गई, भुजा का स्क्वायर करेंगे तो क्षेत्रफल आ जाएगा, तो क्षेत्रफलों का अनुपात कितना हो गया? नौ अनुपात सोलह हो गया। बिल्कुल फर्स्ट ग्रेड लग गए तभी आपको मैथ फटा रहे हैं, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 91 जो कि पहला क्वेश्चन है मैथ का, तो इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर नौ अनुपात सोलह हो जाएगा। सीधा सीधा पढ़ा रहा हूं, सीधा सीधा बता रहा हूं, किसी को कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके बता देना भाई, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो की, और आप इसको साथ में क्या ये करते रहना भाई, साथ में नोट भी करते रहना मेरे दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है मेरे दोस्तों, और क्वेश्चन नंबर दो है वो आपकी स्क्रीन पर है। एक बेलनाकार खंबे के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना है? वक्र पृष्ठ का क्या दे रखा है? क्षेत्रफल दे रखा है कितना? दो सौ चौसठ वर्ग मीटर। कितना दे रखा है? मैं लिख देता हूं यहां पर कितना, दो सौ चौसठ, दो सौ चौसठ मीटर स्क्वायर है, यानी कि वर्ग मीटर है वो दे रखा है क्या? पृष्ठ, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। इसका आयतन दे रखा है कितना? आयतन है वो कितना दे रखा है? अठारह सौ अड़तालीस। कितना दे रखा है? अठारह सौ अड़तालीस मीटर स्क्वायर है वो दे रखा है। किसका? बेलनाकार, यानी कि बेलन का दे रखा है। खंबे की ऊंचाई कितनी है? क्या पूछी है? ऊंचाई पूछी है मेरे दोस्तों। क्या पूछी है? ऊंचाई पूछी है। अब ऊंचाई पूछी है तो सबसे पहले तो आपको क्या होना चाहिए, इसके आयतन का, यानी कि बेलन का आयतन क्या होता है मेरे दोस्तों? तो आयतन का जो सूत्र होता है वो क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। अब पाई आर स्क्वायर एच कितना है? अठारह सौ अड़तालीस। कितना है? अठारह सौ अड़तालीस है। अब इसकी बात करें कि वक्र पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है वृत्त का, सॉरी बेलन का, तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है वो कितना होता है मेरे दोस्तों? टू पाई आर एच। कितना होता है? टू पाई आर एच है वो क्षेत्रफल होता है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। और टू पाई आर एच कितना है मेरे दोस्तों? दो सौ चौसठ। कितना है? दो सौ चौसठ है। कितना है? दो सौ चौसठ है मेरे दोस्तों। अब इसको निकाले कैसे? तो आप सीधी सी बात है कि इसमें भाग दे दीजिए। कौन सी चीज निकालनी है? अब ऐसे तो निकलेगा नहीं क्योंकि दोनों में एच भी है, पाई भी है, आर भी है। तो अपन क्या निकाल लेते हैं? आर निकाल लेते हैं, फिर आर की वैल्यू रखेंगे तो उससे अपने को क्या एच आसानी से प्राप्त हो जाएगा। तो इन दोनों का क्या कर देते हैं दोस्तों? भाग दे देते हैं। क्या दे देते हैं? भागे दे देते हैं। ठीक है, भाग देते हैं तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया। <clears throat> एक मिनट, मैं कलर चेंज कर लेता हूं इसका। ठीक है, पाई से पाई कैंसिल आउट हो गया, एक आर से इसकी एक आर गया, एच से एच कैंसिल आउट हो गया, और इससे दो से कितना हो जाएगा ये one three two, one three two हो जाएगा। अब इसकी बात की जाए तो ऊपर क्या बच गया? आर बच गया। क्या बच गया मेरे दोस्तों? आर बच गया। अब आर बच गया और ऊपर कितना है? अट्ठारह अड़तालीस है, और इसके अंतर्गत भाग देना अपने को किसने का? वन थर्टी टू का, एक सौ बत्तीस का भाग देना है किसमें? अठारह सौ अड़तालीस में। अब अठारह सौ अड़तालीस में एक सौ बत्तीस का भाग देंगे तो ये कितना आएगा मेरे दोस्तों? देखे देखिए देखें, अलग अलग काटिए, <clears throat> नहीं तो सीधा कितना आ जाएगा इससे <clears throat> एक सौ बत्तीस का डायरेक्ट दे दीजिए, एक सौ बत्तीस का एक बार जाएगा तो कितना बच गया इसके अंतर्गत? एक सौ बत्तीस में से एक सौ बत्तीस का दिया तो कितना बचा इसमें? दो बच गया, और इसमें कितना बच गया? पांच बच गया, और ये कितना आ गया इधर आगे आठ उतार लिया। अब पांच सौ अट्ठाईस में देंगे तो कितना? चार से दे सकता है, तेरह चौक बावन, चार दूनी आठ, कितने से जाएगा? चार से जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों?
चार हो जाएगा। तो जो इसकी त्रिज्या है वो कितनी आ गई, आर है वो कितनी आ गई, चौदह मीटर आ गई मेरे दोस्तों। अब चौदह मीटर अपनी त्रिज्या आ गई, तो इससे अपन क्या करेंगे, जो इसमें टू पाई आर एच है इसके अंतर्गत आर की वैल्यू रखेंगे तो एच आ जाएगा। तो टू पाई आर एच, दो ऐसे कैसे, आर कितना दे रखा है, पाई कितना दे रखा है, बाईस बटा सात प्रयोग करने के लिए कह रखा है, बाईस बटा सात इंटू आर कितना आ गया, फोर्टीन आ गया, और एच कितना है, एच अपने को ज्ञात करना है। और अपनी ये जो बात की जाए टू पाई आर एच और इसकी बात की जाए अपने को क्षेत्रफल कितना दे रखा है, वक्र पृष्ठीय दो सौ चौसठ, कितना दे रखा है, दो सौ चौसठ दे रखा है मेरे दोस्तों। तो सात से बात की जाए तो सात से दो बार कट गया, तो बाईस इंटू चार आ गया, एच बराबर हो गया दो सौ चौसठ भाग बाईस इंटू चार, यानी कि बाईस बट नीचे क्या आ जाएगा, बाईस गुणा चार है वो नीचे आ जाएगा। अब बाईस गुणा चार से इसको अपन डिवाइड करेंगे मेरे दोस्तों <clears throat> तो कितना हो जाएगा, ये तीन मीटर आ जाएगा। तीन मीटर है वो क्या आएगी, इसकी हाइट आएगी। आप काटते रहना आराम से, इतना तो कर ही सकते हो, मैथ वाले हो। यानी कि बाईस से काटेंगे, अगर चार से काटेंगे, <clears throat> चार से कटेगा क्या, देखें देखो देखें, छह चौका चौबीस और चौबीस के बाद में चौबीस छियासठ आ गया और बाईस से फिर से कट जाएगा ये, तो तीन मीटर है वो अपना आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, तीन मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की, और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है वो एक क्वेश्चन है आपका, और इसमें पर आपको बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना, आपको आसानी से दे रखा है, आपको सिर्फ क्या करना है, मिलान करना है। और आपको क्या करना है, सिर्फ मिलान करना है मेरे दोस्तों। क्या दे रखा है, एक कक्षा में बीस छात्रों के गणित विषय में सौ अंकों में से क्रम से निम्न अंक प्राप्त हुए हैं। ये अंक दे रखे हैं, नीचे आपको क्या बनानी है, बारंबारता सारणी बनानी है। तो आपको क्या चेक करना है, सिर्फ बारंबारता चेक करनी है। तो सबसे पहले ए ऑप्शन से चेक कर लेते हैं, या तो आप बना लीजिए इधर साइड में फटाफट से, या चेक कर लीजिए। वैसे आप बना लोगे ज्यादा बेटर रहेगा। अब मुझे तो आंसर पता है, इस वजह से मैं इसमें चेक कर रहा हूं। आप क्या है अलग से क्या बनाएंगे, वर्ग बनाएंगे, जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ। और फिर आप उसमें बारंबारता रखेंगे। बारंबारता का मतलब वो अंक है बीस से चालीस के मध्य कितनी बार आ रहा है। अब मुझे तो आंसर पता है कि ए इसका राइट आंसर है, तो मैं बता रहा हूं सीधा जीरो से बीस के अंतर्गत देखिएगा आप, यहां से स्टार्ट कर दीजिए। तो एक तो सोलह आ रहा है, एक छह आ रहा है, इसके बाद में जीरो से बीस के अंतर्गत एक आठ आ रहा है और एक सोलह फिर से आ रहा है। तो ये चार हैं वो आ रहे हैं, तो इसमें कितना है, चार है, राइट है। इसके अलावा बात की जाए नेक्स्ट सेकंड की, उसके बाद में 20 से 40 में, तो 20 से 40 में एक 24 आ रहा है, एक 36 आ रहा है, और इसके अलावा बात की जाए फिर से 32 आ रहा है, 28 आ रहा है और 30 आ रहा है। तो ये कितने हो गए, 5 हो गए, तो ये 5, ठीक है। तो इस प्रकार से आप आराम से चेक कर सकते हो। तो इसका जो राइट, राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। इस प्रकार से आपको सिर्फ काउंट करना है, या ऑप्शन दे रखे हैं, लेकिन ये ऑप्शन इसमें टाइम लगेगा। वैसे खैर टाइम खूब रहता है REET के अंदर, लेकिन फिर भी आप फटाफट से सारणी बना लोगे और फटाफट से काउंट करके उसको लिखते जाना, फटाफट से आपका काम हो जाएगा। ठीक है मेरे दोस्तों, तो ये क्वेश्चन हुआ तीसरा। नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों <clears throat> क्वेश्चन नंबर 94 और 95। अब 94 और 95 क्वेश्चन क्या है पढ़ो देखें एक बार, मेरी कॉफी भी ठंडी हो रही है भाई। निर्देश सीमा द्वारा कक्षा 6 की एक परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान विषयों में प्राप्त किए गए अंकों का विवरण नीचे लेखा चित्र यानी पाई चार्ट में दे रखा है। इन विषयों में सीमा द्वारा प्राप्त सभी अंकों का योग, सभी अंकों का कुल अंक कितने हैं भाई दोस्तों, 480 हैं। 480 क्या है, कुल अंक हैं। और ये पाई चार्ट दे रखा है, तो आप सभी को पता होना चाहिए यहाँ गलती क्या होती है कि कुल अंक है वो 480 दे रखे हैं, अपन सीधा इनको अंक मान लेते हैं, प्रतिशत मान लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, 480 और बटा 360, क्योंकि आप सभी को पता है वृत्त के केंद्र पे बनने वाला कोण कितना होता है, 360 डिग्री का होता है। तो 480 में 360 का भाग देंगे तो एक डिग्री की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। अब इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर 94, सीमा ने गणित में कितने अंक प्राप्त किए? तो जो सीमा है उसने गणित में कितने अंक प्राप्त किए, तो गणित में कितना है, 93। तो इसको किससे गुणा कर देंगे दोस्तों, 93 से इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। किससे, 93 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने को क्या प्राप्त हो जाएगा मेरे दोस्तों, इसका जो आंसर है वो अपने को प्राप्त हो जाएगा। <clears throat> जीरो से जीरो गया। अब इसको किससे काट सकते हैं आप, जैसे अगर तीन से काटें तो तीन बारह आ गया और तीन और एक इकतीस आ गया, और बारह से कितनी बार चला गया, चार बार चला गया, तो कितना हो गया ये, चार इंटू इकतीस हो गया, और चार एकम चार और चार तीन बारह, एक सौ चौबीस। एक सौ चौबीस आपको कहां दिख रहा है, डी ऑप्शन। तो डी ऑप्शन में कितना है, 124 है। तो गणित में कितने मार्क्स प्राप्त किए उसने, 124 अंक है वो प्राप्त किए, किसमें, मैथमेटिक्स में, गणित में 124 मार्क्स है उसने प्राप्त किए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 95, सीमा ने हिंदी में अंग्रेजी की तुलना में कितने अंक अधिक प्राप्त किए? हिंदी में अंग्रेजी की तुलना में, अब इस क्वेश्चन में मुझे नहीं पता किस प्रकार से बोनस दिया गया है, क्वेश्चन एकदम सही है मेरे हिसाब से तो। How many marks obtained by Seema more in Hindi in comparison of English, यानी कि इंग्लिश के कंपैरिजन में हिंदी में कितने अंक प्राप्त हुए। तो हिंदी में कितना दे रखा है मेरे दोस्तों, 108 दे रखा है, और इंग्लिश में कितना दे रखा है, 72 दे रखा है। दोनों का अंतर कितना होता है वो ही क्या होगा आपका नंबर होगा 480/360 तो लिखना ही है, और इनका अंतर लिख दीजिए तो 72 और 2800 और 8 36 कितना हो गया, 36 हो गया। एक बिंदु से एक बिंदु गया, 36 से 36 गया, और 48 क्या है इसमें आपका बी ऑप्शन दे रखा है। तो 48 अंक है वो हिंदी में अंग्रेजी की तुलना में ज्यादा प्राप्त किए हैं। लेकिन ये क्या दिया गया है मेरे दोस्तों, बोनस दिया गया है किसके द्वारा, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा जो फाइनल आंसर किया है उसके अंतर्गत ये क्वेश्चन है वो बोनस से दिया गया था। ठीक है मेरे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये आपके क्वेश्चन आगे भाई शिक्षण विधियों के, जो बाद में बात करेंगे कभी, अभी फिलहाल अपन फटाफट से बात करेंगे किसके, सिर्फ क्वेश्चंस की। इसके अंतर्गत भी ये 106वां क्वेश्चन भाई सबसे शानदार क्वेश्चन है, 106वां नंबर का क्वेश्चन है, वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखे भाई 106 नंबर का क्वेश्चन करिए, देखें भाई सॉल्व करने की कोशिश करिए, देखें 106 नंबर का क्वेश्चन, और लाइक शेयर कर दीजिए मेरे दोस्तों फटाफट से सभी के पास। आप थोड़ा सा सहयोग करोगे उतना ही अच्छा हम पढ़ा पाएंगे, उतना ही अच्छा हमारा भी मनोबल बढ़ेगा कि भाई हाँ बच्चे देख रहे हैं, हम और ज्यादा अच्छे तरीके से आएंगे और अच्छा मैटर लेके आएंगे। आज थोड़ी दिखने में प्रॉब्लम हो रही है, उसका रीजन ये PDF है जो कि ली गई है, तैयार नहीं की गई, यानी कि जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसकी साइड से ली थी, तो जिसकी वजह से ये थोड़ा सा दिखने में आपको शायद प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन मैं बोल रहा हूं तो शायद आपको सही से दिख, मतलब समझ में आ रहा होगा। बाकी PDF है वो टेलीग्राम चैनल पे डाल देंगे, जिससे कि आप आसानी से आप इसको समझ पाओगे। इसमें दे रखा है कि ये किस प्रकार से होगा, तो इसके अंतर्गत दोस्तों देखें तो इन्होंने दे क्या रखा है, यहां से बात कर लेते हैं। इन्होंने दे रखा है एक तो पूरा बड़ा रूट है जिसके अंतर्गत माइनस रूट तीन है, प्लस रूट एट्टी फोर है और प्लस एटीन रूट थ्री है, ये इन्होंने दे रखा है मेरे दोस्तों। और इसका क्या पूछा इन्होंने, मान पूछा है, मान रूट तीन होगा, तीन होगा, माइनस रूट तीन होगा या जीरो होगा। तो इसका जो भी होगा अभी अपन इसकी बातें कर लेते हैं, अभी इसकी चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं दोस्तों इसकी, <clears throat> माइनस रूट तीन ऐसे कैसे रहने दो, ये प्लस का निशान, दूसरा रूट 84 भी फिलहाल ऐसे कैसे रहने दो। अब 18 है, 18 को अपन किस प्रकार से तोड़ेंगे, अपने एक संख्या को अंदर ले जाए। अब एक संख्या को अंदर ले जाने के लिए दो इंटू अठारह, दो इंटू नौ, नौ दूनी अठारह होते हैं, नौ को अंदर ले जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि वर्गमूल करेंगे, यानी कि उसका वर्ग स्क्वायर करेंगे, यानी कि अंडर रूट लगाने के लिए, तो कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। तो इसको दो इंटू रूट में इक्यासी और गुणा कितना है, तीन है, इक्यासी गुणा तीन है मेरे दोस्तों। कौन कितना, 81 इंटू थ्री। अब ये इतना ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो अपन इसको क्या ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में बनाना चाहते हैं। अभी हाल ही में बन जाएगा, देखिए अब चौरासी है, इसको अपन तोड़ लेंगे इक्यासी प्लस तीन, क्योंकि अपने को दिख रहा है इक्यासी इंटू तीन वहां लिखा हुआ है, तो सीधा सीधा इक्यासी प्लस तीन के रूप में इसको कर देंगे चौरासी को। तो माइनस का रूट तीन है प्लस इसका कितना हो जाएगा इक्यासी प्लस तीन प्लस टू रूट इक्यासी गुणा तीन। अब आप देखिए ए स्क्वायर और ये जो है B square plus two A B है, ये अपना क्या हो गया, इसका फॉर्मूला हो गया 81 प्लस थ्री। तो इसका जो फॉर्मूला है ये हो गया अपने पास। अब इसको अपन किस प्रकार से करेंगे, यानी कि ए प्लस बी के रूप में आ गया A A square plus B square plus two A B, ये हो गया। तो इसको किस प्रकार से करेंगे अपन, ये माइनस का रूट तीन ऐसे का ऐसे है, और इसको क्या करेंगे अपन, रूट इक्यासी प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर, ठीक है, इसका स्क्वायर रहेगा और ये रूट ऐसे का ऐसा इसके ऊपर लग जाएगा। अगर रूट इक्यासी प्लस रूट तीन का स्क्वायर खोलेंगे तो यही चीज आएगी। देखिए रूट इक्यासी का स्क्वायर करेंगे तो इक्यासी हो गया, रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन हो गया, और टू इंटू ए बी यानी कि रूट इक्यासी इंटू रूट थ्री जो कि इक्यासी इंटू तीन के अंतर्गत आपके पास में है। अब इसके अलावा बात की जाए तो इसका रूट हटा देंगे भाई, स्क्वायर से रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो माइनस का रूट तीन प्लस स्क्वायर हट जाएगा, ये रूट हट जाएगा, तो रूट इक्यासी प्लस रूट तीन। अब रूट इक्यासी और रूट तीन है मेरे दोस्तों, तो माइनस रूट तीन से प्लस रूट तीन कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना बचा, रूट, रूट है बड़ा, रूट इक्यासी यानी इक्यासी का वर्गमूल है वो कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, नौ हो जाएगा, और नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और यही अपना क्या है, आंसर है। तो तीन है वो अपना आंसर आएगा option number B, option number B है अपना राइट आंसर हो जाएगा। तीन है वो क्या है अपना राइट आंसर, तीन है वो क्या होगा इसका आंसर होगा, इसकी वैल्यू। जो 2018 का जो पेपर था मेरे दोस्तों, उसमें से अगर एक क्वेश्चन तो थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगाने वाला या थोड़ा सा दिमाग थोड़ा सा खोलने वाला, वो ये क्वेश्चन था। ये भी इजी नहीं है, मतलब इजी है मैथ वालों के लिए, लेकिन हाँ साइंस वाले जो बंदे हैं यानी कि बायोलॉजी वाले बंदे हैं उनके लिए थोड़ा टफ हो सकता है, बाकी मैथ वालों के लिए तो ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 107 की। 107 क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है अपने को, 107 क्वेश्चन है वो कह रहा है कि 4 की पावर है, ये दे रखा है कि जो 4 की पावर है वो कितनी है, 97 है, माइनस 4 की पावर है वो कितनी है, 96 है, और प्लस 4 की पावर कितनी है, 95 है, कितनी है, 95 है। और इसको किसके बराबर कर रखा है, इन्होंने कर रखा है के डॉट 4 की पावर है 95, और इसमें किसकी, के की वैल्यू पूछी है, किसकी, के की वैल्यू है वो ज्ञात करनी है मेरे दोस्तों। के की वैल्यू ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, इसमें से कॉमन ले लेंगे, उधर 4 की पावर 95 है, दे ही रखा है सीधा सीधा, और इसमें भी 95 है, तो और सबसे छोटी संख्या भी यही है। कॉमन कौन सी आती है, सबसे छोटी संख्या जो सब में से कॉमन है आ सके मेरे दोस्तों। तो 4 की पावर 95 है वो क्या ले लेंगे अपन, कॉमन ले लेंगे, तो बचेगा क्या इसमें, 4 की पावर 2 माइनस 4 और प्लस का कितना बचेगा, 1 बचेगा, और ये क्या हो जाएगा के डॉट 4 की पावर 95 ऐसे का ऐसा। अब 4 की पावर 95 से 4 की पावर 95 कैंसिल आउट, और के बराबर क्या बच गया, ये 16 माइनस 4 प्लस 1, तो 16 और 1 17 हो गया, 17 माइनस 4 और कितना बच गया 13। तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे दोस्तों, 13, और 13 कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी, जिसमें कितना है 13 है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 13, राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों, आप इनको साथ के साथ में नोट करते रहना भाई, साथ के साथ में नोट करोगे तो अच्छा रहेगा और बेनिफिशियरी और भी एग्जाम में रहेगा, आपको फर्स्ट लेवल में भी शायद पूछा जाता होगा। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 108 की। 108 है five A square plus fifteen A minus six A, इसको लिख ही देता हूं मैं, five A square plus fifteen A minus six B minus two A B. तो five A square plus fifteen A minus six B minus two A B है वो ये पूछा है, और इसके अंतर्गत क्या दे रखा है आपको, गुणनखंड दे रखे हैं, गुणनखंड पूछना है, मतलब इसके दो गुणनखंड। अब सीधा सा सिंपल सा अगर नहीं आता हो ना तो सीधी सी बात है, टाइम मिल जाता है आराम से, कोई बैंक की एग्जाम तो है नहीं कि भाई हाँ फटाफट से करना है, बहुत ईजी वे में आपको करना है, इनको गुणा कर सकते हो। अगर नहीं आता हो तो पूछ रहा हूं, बता रहा हूं, मैथ वाले वैसे आराम से कर देते हैं, लेकिन इसके अलावा तो इनको क्या आपस में गुणा कर दो, आपका काम हो जाएगा। अन्यथा आप इसमें कॉमन ले लो आराम से, भाई पहले किसमें से, इन दो में से कॉमन ले लो, स्टार्टिंग वाले दो में से ले लो और दूसरा दो का पेयर इसका बना लो। तो इसमें से अगर अपन कॉमन लें तो अगर देखा जाए इसमें बात करें तो इसमें से क्या कॉमन आएगा, फाइव ए इसमें से कॉमन ले लेते हैं अपन, क्या ले लेते हैं, पांच ए कॉमन लेते हैं। तो पांच ए लिया तो इसमें ए बच गया और इसमें कितना बच गया, तीन बच गया, ए प्लस तीन बच गया, माइनस इसमें से क्या कॉमन ले तो इसमें से टू बी कॉमन आ सकता है, क्या आ सकता है, माइनस टू बी है वो कॉमन आ सकता है। माइनस टू बी कॉमन आया तो यहां तो कितना बच गया, तीन बच गया, कितना बच गया, तीन बच गया। और यहां माइनस टू बी कॉमन आ गया तो प्लस का क्या बच गया भाई दोस्तों, टू बी कॉमन आ गया तो क्या बच गया, ए बच गया, क्या बच गया, ए बच गया। ठीक है, अब इसको लिख देते हैं, यानी कि दोनों एक जगह है तो इसमें क्या आ गया, five A minus two B, और इसको थ्री प्लस ए या ए प्लस थ्री किसी भी रूप में आप लिख सकते हो। तो five A minus two B A plus three, ये अपना क्या हो गया, राइट आंसर आ गया। अब इसमें से देख लो कौन सा है आपका ये राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर डी है वो आपका राइट आंसर है। कौन सा, ऑप्शन नंबर डी है वो आपका राइट आंसर है। Five A minus two B A plus three है वो आपका राइट आंसर है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आराम से सोल्व कर सकते हो। अगर नहीं आता हो तो इनको आपस में गुणा कर लीजिए, तो गुणा करने पे कौन सी आपको ये संख्या प्राप्त होनी चाहिए, यानी जो क्वेश्चन में दे रखा है वो आपको प्राप्त है होना चाहिए। इसके अलावा आप इसकी ए या बी की वैल्यू पुट करके भी आप कर सकते हो, लेकिन वो ज्यादा हार्ड पड़ेगा। या तो सीधा कॉमन ले लीजिए या फिर सीधे ही मल्टीप्लाई कर दीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 109 की। बहुत इजी क्वेश्चन है, 109 है वो। चलो इंग्लिश वाला भी दिखाई देता हूं आपको। 109 में क्या कह रखा है, इसमें वैल्यू पूछी है और वैल्यू पूछ रहा है किसकी, लिख देता हूं मैं इसको, एक बटा घनमूल में है ये संख्या, यानी कि आठ बटा एक हजार और प्लस में फिर घनमूल है आपके पास और 192 अपॉन थ्री, और इसकी वैल्यू आपसे पूछ रहा है कि इसकी क्या वैल्यू आएगी इसको सॉल्व करने पर। लाइक शेयर कर दीजिए दोस्तों, चैनल को नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करें मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों। आप जितना सहयोग करोगे उतने अच्छे से हम पढ़ा पाएंगे, ये बात मैं बार बार बोल रहा हूँ। ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि आप शेयर करोगे तभी वो देख पाएंगे, नहीं तो 8 से 10 घंटा लगता है वीडियो वापस वीडियोज जो सेक्शन है यूट्यूब का उसमें पब्लिश होने में। तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें हमारे वीडियो को, और आप ही के लिए कर रहे हैं, अगर आपको पसंद नहीं आ रहा तो आप वैसे बता दीजिएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं, अब इसका लेते हैं वन अपॉन, इसका घनमूल दो का सभी को पता है घनमूल कितना होता है, दो होता है। यार दो लिखा जा रहा है भाई। और एक हजार का कितना होता है घनमूल दस, यानी कि दस को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हजार होता है, दो को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ होता है, सीधी सी देसी भाषा में बात करें तो। ठीक है मेरे दोस्तों। प्लस अब इसके अंदर का घनमूल अपन ले नहीं सकते डायरेक्ट, क्या नहीं ले सकते, डायरेक्ट घनमूल ले नहीं सकते, क्योंकि 192 का भी कोई घनमूल नहीं होता और तीन का भी कोई घनमूल नहीं होता। तो इसको अपन ऐसे ही अंदर सोल्व करते हैं, अंदर सोल्व करते हैं, तीन का क्या करते हैं डिवाइड करते हैं, तो छह ती अठारह, एक बच गया, चार ती बारह, चौसठ आ गया। ठीक है, अब इसको क्या कर लेते हैं, ये दस नीचे है, बटा में बटा है तो ऊपर चला जाएगा, दस बटा दो प्लस चौसठ का घनमूल कितना होता है मेरे दोस्तों, चार। कितना होता है, चार होता है। दस में दो का भाग दिया, पांच प्लस चार और ये कितना, नौ। नौ क्या आ गया आपका आंसर आ गया। क्या नौ आपका आंसर, और नौ किसमें है, ऑप्शन नंबर एक में। ऑप्शन नंबर एक में क्या है आपका राइट आंसर ए है, वो आपका क्या है, राइट आंसर। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर दस है आपके सामने, एक सौ दस सॉरी, और एक सौ दस नंबर क्वेश्चन है, मैं लिख देता हूं यहां पर आपको कि एक तो क्या है two x minus three y equal to कितना है, सेवेंटी नाइन है। ये तो समीकरण क्या है, एक है, और समीकरण दो है वो क्या है, x plus six y equal to forty seven. ये क्या है, समीकरण नंबर दो है। अब इसमें x और y को क्या सोल्व करना है, x और y की वैल्यू पूछना है, क्योंकि इसमें क्या पूछा है अपने को, x माइनस वाई पूछा है, x माइनस वाई है उसकी वैल्यू क्या होगी, ये इन्होंने पूछा है। अब इसमें अपन क्या कर सकते हैं, या तो x को नीचे वाले समीकरण को दो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या y वाले में समीकरण को अपन कर सकते हैं। तो y प्लस माइनस चेंज है, तो अपन y को यानी कि समीकरण एक है उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं दो से, इसको मल्टीप्लाई दो से करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं दो से, तो ये कितना आ जाएगा, फोर एक्स माइनस ऐसे के साथ तीन दूनी छह वाई, और सेवेंटी नाइन को दो से किया तो वन फिफ्टी एट। ठीक है, अब इनको क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, क्योंकि माइनस प्लस है, जोड़ देते हैं तो सिक्स वाई से सिक्स वाई कैंसिल आउट हो गया, तो फोर एक्स और एक एक्स कितना हो गया, फाइव एक्स इक्वल टू कितना हो गया, ये आठ सात पंद्रह, पांच चार नौ एक छह और एक, वन सिक्सटी फाइव सॉरी दो सौ पांच कितना हो गया, two zero five, two zero five है वो इसका हो गया। अब दो सौ पांच है मेरे दोस्तों। अब इसके अंतर्गत x की वैल्यू ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, दो सौ पांच में कितना है, पांच का भाग देंगे तो पांच चौके बीस और पांच एकम पांच कितना, इकतालीस, फोर्टी वन है वो क्या आ गई अपनी x की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, फोर्टी वन आ गई। अब बात करें x y की वैल्यू निकालनी है अपने को, तो y की वैल्यू निकालने के लिए जो समीकरण नंबर दो है, समीकरण नंबर दो है उसमें रख देते हैं वैल्यू। ठीक है, समीकरण नंबर दो है, इसमें x की वैल्यू x की जगह इकतालीस पुट किया plus six y equal to कितना है, फोर्टी सेवन। अब सिक्स वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, forty seven minus forty one, और ये कितना हो गया, इक्वल टू सिक्स हो गया। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, एक आ गई। कितनी आ गई, एक आ गई। अब इसके अंतर्गत बात की जाए इसमें पूछ क्या रहा है, x माइनस वाई, तो x minus y, x minus y यानी कि इकतालीस माइनस एक इक्वल टू चालीस, चालीस अपना राइट आंसर होगा। और चालीस कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर एक में क्या है, चालीस है, तो ऑप्शन नंबर ए अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों। ठीक है, चलिए भाई नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 111 की बात करते हैं। और क्वेश्चन नंबर 111 है वो आपकी स्क्रीन पर है। बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, ऐसे मतलब लड्डू से क्वेश्चन है। मैथ में कभी भी अगर REET साइंस मैथ से हो तो मैथ वालों के लिए मैथ कभी भी प्रॉब्लम नहीं है, साइंस अच्छे से पढ़नी है और साइकोलॉजी बाकी आराम से हो जाता है। तो मैथ जो सब्जेक्ट है बहुत इजी क्वेश्चन है, क्योंकि कुछ खास आ नहीं रहा मेरे हिसाब से, तो ऐसा कुछ है नहीं। क्वेश्चन दे रखा है आपको थ्री एक्स प्लस पांच का होल स्क्वायर है माइनस साठ एक्स है, और इसको इस रूप में पूछा है, तो इसको अपने को सोल्व करना है। बेसिकली बात यह है कि साठ एक्स को हटाना है, तो इसको सोल्व करने के लिए तीन एक्स का स्क्वायर करेंगे तो नाइन एक्स प्लस बी स्क्वायर यानी कि पच्चीस और पांच तीन पंद्रह और दो तीस प्लस का तीस एक्स और माइनस का कितना है साठ एक्स है, तो इससे कितना हो जाएगा नाइन एक्स प्लस पच्चीस और प्लस का तीस एक्स गया तो कितना बचा, माइनस का तीस एक्स बचा। अब इसमें ये फिर से मेरे दोस्तों क्या बन गया, a plus a, a minus b का होल स्क्वायर बन गया और ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया तीस, तीन एक्स माइनस पांच का होल स्क्वायर बन गया, और यही अपना आंसर है थ्री एक्स माइनस फाइव। और थ्री एक्स माइनस फाइव कौन सा है इसके अंतर्गत आपका ये option number B right answer हो जाएगा। थ्री एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर है मेरे दोस्तों, वो क्या हो गया इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 111 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है बी। ठीक है मेरे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन एक सौ बारह, और एक सौ बारह पे लगाना नहीं है। अस्सी का कितना प्रतिशत अस्सी है? अब ये तो वही बात हो गई कि आपका नाम पूछ के बोले कि आप कौन हो या ऐसा कुछ कि मतलब अस्सी का अस्सी कितना, मतलब किसी चीज का पूरा कितना प्रतिशत होता है, सौ प्रतिशत होता है, जिसमें तो पेन चलाने की भी आपको जरूरत नहीं है, कितना सौ प्रतिशत होगा। भाई किसी संख्या का वही संख्या कब होगी, जब सौ प्रतिशत होगा तब वो क्या होगी संख्या, वही संख्या होगी। ठीक है, तो इसमें तो डायरेक्ट कोई इतना कुछ है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ तेरह नंबर का क्वेश्चन है मेरे दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। पूछा क्या गया, एक टेलीविजन विक्रेता ने नौ हजार छह सौ रुपए में, कितने में, नौ हजार छह सौ में, नौ हजार छह सौ रुपए में क्या दो टेलीविजन बेचे, उसमें से एक टेलीविजन पर बीस प्रतिशत लाभ, यानी कि 20% का लाभ होता है। दूसरे टेलीविजन पर 20% की हानि, माइनस का 20% यानी हानि होती है, तो इस सौदे में कितने प्रतिशत लाभ अथवा हानि हुई? आप सभी को पता है, मैथ पढ़ते हो या साइंस पढ़ते हो, किस कुछ भी पढ़ते हो, आप सभी को पता है, आप सभी जानते हो, अच्छे तरीके से जानते हो कि जब कोई सेम रेट पे दो वस्तुएं बेची जाती है, उन पे सेम लाभ और हानि होता है, तो उस कुल सौदे के अंतर्गत हमेशा हानि होती है। और वो हानि कैसे निकाली जाती है मेरे दोस्तों? एक्स स्क्वायर बटा सौ। किससे निकाली जाती है? एक्स स्क्वायर बटा सौ है, ये क्या होगी? हानि होगी। एक्स की वैल्यू कितनी है? 20 है, तो 20 इंटू बीस अपॉन सौ, और ये दो, दो इंटू दो कितना हो गया? चार। तो इसमें क्या हो गई? माइनस चार प्रतिशत, यानी कि चार प्रतिशत की क्या होगी मेरे दोस्तों? हानि। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा, चार प्रतिशत की हानि होगी। कोई भी सौदा सेम रेट पे कोई चीजें बेची जाती हैं, दो वस्तुएं बेची जाती हैं मेरे दोस्तों, उन पे सेम एक पे लाभ होता है और सेम प्रतिशत में एक पर हानि होती है, तो कुल सौदे में हमेशा हानि होती है। और उस हानि को निकालने का फॉर्मूला होता है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, बीस इंटू बीस अपॉन सौ, यानी कि दो इंटू दो चार, तो चार प्रतिशत की कुल सौदे में क्या होगी दोस्तों? हानि होगी मेरे दोस्तों। ठीक है, चलिए मेरे दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, वन वन फोर। अब क्वेश्चन नंबर 114 है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कुछ खास नहीं है। 114 है, एक सेक्टर में एक लक्ष्य को छह मजदूर 16 दिन में पूरा करते हैं, यदि यही लक्ष्य चार दिन में पूरा करना हो तो कितने मजदूर चाहिए? तो सीधी सी बात है, एक तरफ कितना है कुल वर्क निकाल लो, छह इंटू सोलह है, दूसरी तरफ क्या कर लो, एक तरफ एक्स मजदूरों की संख्या पूछनी है और लक्ष्य कितने दिन में, चार दिन में पूरा करना है, तो एक्स इंटू चार, तो चार से कितना हो गया, चार बार गया, छह चौका चौबीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चौबीस। तो कितने मजदूर चाहिए, चौबीस मजदूर चाहिए मेरे दोस्तों। Option number C right answer हो जाएगा। कितने चाहिए, चौबीस मजदूर चाहिए। इसके बाद में क्वेश्चन है नेक्स्ट आपका, क्वेश्चन नंबर 115 है आपका, यदि किसी धन का आठ प्रतिशत की दर से, कितने की, आठ प्रतिशत की दर से पांच वर्ष में साधारण ब्याज छह सौ चालीस रुपए है, तो मूलधन क्या होगा? यानी कि मूलधन पूछा है, यानी कि आठ प्रतिशत है। भाई साहब देख नहीं रहे आप लोग, लाइक शेयर करिए भाई, या फिर मैथ आप लोगों को पढ़नी नहीं है भाई, है मैथ पढ़नी नहीं है आपको या तो, या फिर आपको मैथ ज्यादा आती है। तो इसके अंतर्गत यदि किसी धन का आठ प्रतिशत, तो क्या क्या फॉर्मूला होता है मूलधन निकालने का फॉर्मूला क्या होता है भाई दोस्तों? मूलधन बराबर क्या होता है मेरे दोस्तों, ब्याज होता है जो कि कितना है 640 है, इंटू सौ होता है, और इंटू कितना हो जाएगा इसमें, रेट कितनी दे रखी है आठ प्रतिशत और समय कितना दे रखा है पांच प्रतिशत है ना, क्योंकि एस आई बराबर क्या होता है, P R T upon hundred होता है, इसी से ये फॉर्मूला बना है। 640 इंटू हंड्रेड, आठ इंटू पांच, आठ पंजे यानी कि 40 होता है, तो 640 अपॉन इंटू सौ बटा कितना 40, एक शून्य से एक बिंदु की चार से सोलह, सोलह इंटू सौ यानी कि सोलह सौ रुपए। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कितने? सोलह सौ रुपए है मेरे दोस्तों। क्या सोलह सौ रुपए है, वो क्या होगा, इसका मूलधन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें मेरे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 116 नंबर का क्वेश्चन है। एक विश्वविद्यालय में, इसके दो तरीके हैं, या तो आप सिंपल तरीका जिस तरीके से निकाल सकते हो। एक विश्वविद्यालय में आने वाले विद्यार्थियों की संख्या में प्रतिवर्ष है दस प्रतिशत का वृद्धि का लक्ष्य रखा गया है। कितना? दस प्रतिशत की वृद्धि का लक्ष्य रखा गया है मेरे दोस्तों। यदि वर्ष 2016 में, कितने में? 2016 में 1500 थी, यानी कि 2016 में 1500, 2018 में, 2017 और 18 यानी कि दो वर्ष का पूछा गया है। तो या तो आप इसको अगर फॉर्मूले से करना चाहो तो 1500 इंटू कितना, दस प्रतिशत की वृद्धि यानी कि 110 इंटू दो वर्ष का है तो 110 बटा सौ, या तो आप इस प्रकार से कर सकते हो आसानी से, ठीक है। या तो ये ये तरीका है इसका एक तरीका। तो इसके अलावा एक तरीका कौन सा इजी है, क्योंकि 10 प्रतिशत दे रखा है तो 1500 का 10 प्रतिशत कितना होगा, 150 होगा। कितना होगा 1500 का 10 प्रतिशत एक सौ पचास यानी कि 1650। और इसका फिर कितना निकाल लो, 110 प्रतिशत निकाल लो, या इसका 10 प्रतिशत निकाल सकते हो, ठीक है। और इससे निकाल निकाल सकते हो, या इसका 1650 का 10 प्रतिशत यानी कि एक सौ पैंसठ। और ऐसा मेरे हिसाब से ऐसा इजी रहेगा कि 1650 हो गया और 1650 में एक सौ पैंसठ जोड़ दो, ये कितना हो गया 1815 हो गया। या फिर इससे कर सकते हो, एक बिंदु से एक बिंदु, एक बिंदु से एक बिंदु और इंटू सौ, दो बार सौ है भाई, और एक ये, तो एक बार इससे कर सकते हो यानी कि पंद्रह इंटू एक सौ इक्कीस, और इससे भी कितना आएगा 1815 आएगा। लेकिन अगर कैलकुलेशन आपकी अच्छी है तो सीधा 1500 का 10 प्रतिशत कितना हो गया 150 यानी कि 1650, 1650 का फिर 10 प्रतिशत यानी कि एक सौ पैंसठ, सोलह सौ पचास में एक सौ पैंसठ जोड़ा 1815। नहीं तो ऐसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और ये मल्टीप्लाई पंद्रह इंटू एक सौ इक्कीस थोड़ा टफ पड़ेगा, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है, मैंने दोनों तरीके बता दिए। नेक्स्ट बात करें मेरे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं आपके क्वेश्चन नंबर 117, और 117 क्वेश्चन है, बहुत इजी है, कुछ नहीं है खास। नीचे दिए गए चित्र में त्रिभुजों की सर्वांग समता का, यानी कि सर्वांग समता के चार नियम होते हैं, वो चारों आपको ऑप्शन में दे रखे हैं। S S A rule, R H S S rule और एस ए एस या ए एस ए रूल है वो पूछा गया है, और इसके अंतर्गत पूछा गया है कौन सा नियम लागू है। तो इसके अंतर्गत देखिए आप, कोण है, फिर भुजा है, और फिर से कोण है। कौन सा है?
पहले ए है, फिर उसके बीच में साइड है और फिर से एंगल है, तो ए एस ए यानी कि कोण भुजा कोण नियम, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। भाई ये कोण और ये कोण बराबर हैं, ये ये भुजा और ये भुजा बराबर है, और ये कोण और ये कोण है, दोनों बराबर हैं। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है डी मेरे दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 118, और 118 क्वेश्चन है उसका देख लेते हैं अपन। नीचे दिए गए असमान संपूरक, संपूरक कोण किसको कहते हैं? जिनका योग 180 डिग्री हो, कितना हो? 180 डिग्री। और इसमें क्या लिखा गया? असमान। असमान का मतलब कि दो कोण है वो 90 90 नहीं होनी चाहिए, यानी कि समान संपूरक कोण यानी कि 90 90 का नहीं होना चाहिए, उसके अलावा कितना भी हो, एक सौ एक सौ सत्तर दस हो सकता है, एक सौ पचास तीस हो सकता है, एक सौ चालीस चालीस हो सकता है। यानी कि संपूरक कोण कब होगा? 180 डिग्री। असमान का मतलब क्या होगा कि यानी कि वो 90 90 के अलावा कुछ भी हो सकता है, यानी कि दो संपूरक कोण बराबर कब होंगे? जब दोनों 90 एंगल हो, यानी कि दोनों समकोण हो। ठीक है, अब इसमें से अपने को देखना है, तो इसके अंतर्गत अपन ऑप्शन वाइज चेक कर लेते हैं, बाकी तो कोई चेक करने का इसके अंदर कुछ है नहीं, या फिर आप एक एक कोण बनाओगे वो लंबा पड़ेगा। तो ऑप्शन से देखते हैं कौन सा, D E F, D F E, तो डी एफ ई एक कोण तो ये है, इसके साथ में है कोण E F A, E F A, यानी कि ये संपूरक कोण है, असमान संपूरक कोण है, तो यहां तक तो ये बात ठीक है। इसके साथ युग्म कौन सा दे रखा है? कोण A F B, A F B यानी कि ये वाला दे रखा है, सॉरी दूसरा ले लेता हूं मैं, ये दे रखा है ए एफ बी, दूसरा है B F D, B F और डी, यानी कि ये वाला दे रखा है, यानी कि ये भी संपूरक कोण है। तो आपका ए क्वेश्चन ए ऑप्शन है वो ही आपका राइट हो गया, ए वाला ऑप्शन है वो राइट है, ये असमान संपूरक कोणों का क्या है? सही युग्म है। नेक्स्ट बात करें मेरे दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं इसके अंतर्गत अपन, तो क्वेश्चन नंबर 119 है आपके सामने और फिर उसके बाद में 120 है। 119 नंबर का क्वेश्चन है, एक समलंब चतुर्भुज की दो समांतर भुजाएं, एक 10 सेंटीमीटर एक 16 सेंटीमीटर है। यदि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना है? 78 वर्ग सेंटीमीटर है। कितना है? 78 वर्ग सेंटीमीटर है। कितना है? 78 वर्ग सेंटीमीटर है। तो उसकी ऊंचाई क्या होगी? क्या पूछा है इसके अंतर्गत? इसकी ऊंचाई पूछी है मेरे दोस्तों, तो ऊंचाई पूछी है तो ऊंचाई अपन बता देते हैं <clears throat> क्या होता है, एक बटा दो क्षेत्रफल समलंब का क्या होता है, एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग ए प्लस बी, और इसमें साथ में क्या होती है ऊंचाई इंटू एच, ये कितना दे रखा है अठहत्तर। अब अपने को क्या बात करनी है मेरे दोस्तों, एक बटा दो गुणा सोलह और दस कितना हो गया छब्बीस गुणा एच, और साथ में क्या है अठहत्तर, दो से कितनी बार, सॉरी कलर है ना अपने पास तो, तो अपन ऐसे क्यों करते हैं, दो से तेरह बार और तेरह से छह बार गया तो एच की कितनी आ गई छह, तो छह सेंटीमीटर और ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, छह सेंटीमीटर। और आज का अपना अंतिम क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, और अंतिम क्वेश्चन है मेरे दोस्तों वो क्या है आपका, वृत्त से संबंधित है। किससे संबंधित है, वृत्त से संबंधित है। बीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे अपने। और वृत्त से संबंधित क्या दे रखा है, छप्पन सेंटीमीटर व्यास वाले किसी वृत्त के आधे भाग की परिधि क्या होगी। कितने आधे भाग की परिधि पूछिए तो आधे भाग की परिधि, पूरी परिधि क्या होती है टू पाई आर, तो हाफ क्या हो जाएगी पाई आर हो जाएगी। तो पाई आर के लिए बाईस बटा सात इंटू आर छप्पन सेंटीमीटर, व्यास दे रखा है छप्पन सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी अट्ठाईस, तो सात से चार बार और बाईस चौक अट्ठासी सेंटीमीटर क्या हो जाएगी मेरे दोस्तों, इसकी क्या हो जाएगी परिधि हो जाएगी, आधी परिधि अट्ठासी सेंटीमीटर। तो ये कितना हो जाएगी अट्ठासी सेंटीमीटर। इस प्रकार मेरे दोस्तों ये क्या था दो हज़ार अठारह का मैथ का जो पेपर है उसके जो बीस क्वेश्चन थे उनका सॉल्यूशन। कल से अपन डायरेक्टली बात करेंगे टॉपिक टू टॉपिक, एक एक टॉपिक दे रखा है उसकी अपन चर्चा करेंगे आराम से। आप ज्यादा से ज्यादा हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। शेयर इस वजह से ज्यादा बोल रहा हूं क्योंकि जो यूट्यूब में बग होने के कारण से अगर कोई नया व्यक्ति जुड़ता है तो उसको आठ से दस घंटे तक वो वीडियो नहीं दिखेगा, इस वजह।